अच्छी मोगी ते हैं टाइगर स्क्रोप एंड प्रेटी सेनन तो क्या कुछ कहना जागी उनकी कैमेस्ट्री कैसे लगए अच्छी दोनों की प्रेटी संगा रोल का मतालिकन अच्छी दी हाला कि कया से लगाए जा रहे हैं कि आगे आने वाले दिनों में गडपत को अच्छा रिस्पॉंस मिलेगा लेकिन जो फिल्म देख करके आ चुके ही उनका कैसा रिस्पॉंस है उसके लिए देखे ये खास रुपॉर्ट कि अच्छी देखकर आ रहे हैं कैसे लगी फिल्म अच्छी है और टाइगर स्ट्रोप एंड प्रेटी सेनन को क्या कुछ कहना था है उनकी कैमेस्ट्री कैसे लगी आप में अच्छी थी और कितना इंजॉई किया अमिता बच्चन भी इस फिल्म में चाहिए उनकी डायलोग फोन से अपके सब्सक्राइब फॉर्स आप सेकेने फॉर्स आप में अलमस्ट टोलता अमिता बच्चन भाइब इस फिर्यान आप सेम थाइंक तो मच गाईज बाद अच्छी माम एंटेटेंटेंटर रहे हैं और ऑडियंस को क्या कुछ कहना चाहिए आए देखे पिच्छर सब्सक्राइब इस फोर मैं फोर मैंने गनपद देखें मैं गनपद फिल्म मुझे ठीक लगी बट यह है कि टाइगर को अपने इमोशन पर ज्यादा वक्क करना चाहिए था डान्स उनका और स्टेंट यह सब काफी ठीक है एक्षन बट उन्हें इमोशन पर श्यादा वक्क करना चाहिए जैसे रित्ती की मूवी सबकर 30 थी थी ना उन्होंने अपने इमोशन पर पुरा वक्क किया था इनको एक ऐसी मूवी लानी चाहिए जो अपने पुरा इमोशन पर वक्क करें डान्स और एक्षन हां इनका बेस्ट है बर इमोशन सी चलता है किर्थी सहरन का तो काफी अच्छा उनके एमोशन हम लोग पहले भी देख चुग है काफी अच्छी एक्टरेस है तो किर्थी सहरन का अच्छा था बस यह था टाइगर को थोड़ी मोशन पर अपने वक्क करने चाहिए और यह है कि इसकी पार्ट तू जैसे इसका यह कि वेट कर रहे हैं सब हाइप बनेगा इसका नॉर्मल था ठीक ठाक था इमता बच्चन का बहुत शॉर्ट रोल था ऐसा कुछ नहीं बत अमता बच्चन जी तो लीजेंड है उनका आप जानते हैं तो अपना परफेक्ट देखे जाते हैं ऐसी कोई बात है दोनों बराबर ह अब ज्यादा ठीक थी क्योंकि उसमें एंड था और कुछ ज्यादा नहीं था पासपर से किसमें स्टार देना पर सुपत रहे हैं त्री स्टार और इमोशन पर बग करना चाहिए थेंक त्रिम देखकर आ रहे हैं कैसे लगी बहुत अच्छी लगी बहुत इस लिसे लिगी अच्छी लगी इसमें केमिस्ट्री और इस्पेशली जो निगेटिव किर्दार टाइगर ने निभाया किरिती के साथ वो बहुत अच्छा दा है जैसे कि इन जानते हैं टाइगर डांसिंग मार्श्टर आगर में ज्यादा फ्रेमस हैं तो उनकी दोनों रोल देखने को भी निगेटिव करदार ने से लिन इसमें कितना भी बोलो उनके बारे में कमी हो कुछ भी बोलेंगे, कमी है, कुछ बिए इसमें अच्छा को बत्चों को लेख कि आए, क्योंकि फैमिली मूवी है, बच्चों के लिए जितने भी हैं उनके लिए इंस्पेशन और आज का, तो तो तो सब आएं देखें फैमिली के साथ कि फैमिली मुवड़ी पॉइंट फाइव बस थोड़ा वी एफेक्स की वजे से थोड़ा वन पॉइंट फाइव कटा है बागी तो विवर इसे कहीं ज़ाएं फिल्म मुझे वन टेम वाच बोल सकते हैं अटेन एक्शिन मुवी है और मतर किया मुझे जादा प्रोमोशन और हैप भी नहीं हुआ मुझे लग रहा था कि मतलब काफी लोग को पता भी नहीं कि आज रिलीज होने वाली है तो ये मुझे थोड़ी मायूसी हुए अमिता बच्चन है मुवी में तो मुझे लगता है प्रोमोशन होना चाहिए था और ओवराल I think it's a one-time watch मतलब action scenes अच्छे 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 और अच्छे हो सकते थे और plot थोड़ा predictable है तो वो भी और थोड़ा सा story को gripping बना सकते थे screenplay क्योंकि Vikas Behl ने director जिन्होंने queen movie डारेक्ट की थी super 30 ऐसी movies बनाई है उन्होंने तो उनसे कापी अपक्षाई थी तो पिक्षाई पर उतनी नी खुरी है खरी हो भी बढ़ ताइगर शॉफ एक्षन के लिए जाने जाते हैं और उन्हें action scenes बहुत अच्छे से परफॉम किये जो बिस time से बहुत time के बात कृती जादा बहुती जादा beautiful and stunning chemistry है और दोनों बहुती अच्छे लगते हैं और कृती से अनन तो अभी upcoming actress उन्हें national awards जीता है मी मूवी के लिए तो वो तो बहुत ही अच्छा अपना जो भी रोल है बहुत अच्छे से निभाती हैं चाहाँ action movie हो romance हो drama हो thriller हो और tiger shop तो out and out action commercial movie कते हैं तो उनकी भी last कुछ movies उतनी काम्याब नहीं हुई बट ये movie में उन्हें अपना रोल गंपत का बहुत अच्छा निभाया audience को क्या कुछ काना चाहेंगे कि movie कह तो movie थीख है देखिए एडिटिंग भी बिल्कुल शार्फ है सावदो घंटी की मृती सोनी की editing थीख है cinematography बहुत अच्छी है सुदा करेडिया इंगंटी की और direction भी अच्छा है बट कहीं न कई VFX मुझे थोड़े कमजोल लगे और plot थोड़े predictable लगा तो अगर थोड़े और स्किलप्रे को engaging बना देती तो और अच्छी बन सकती थी but definitely one time watch मैं धाई से तीन स्टाथर दे सकता हूँ तो one time watch thank you okay so guys आप लोगों ने गनपत फिल्म देखी कैसे लेगे फिल्म आपको अच्छी मुए मतलब देखना च्छी है सब को इतना बहुत ही हाल दगा हम लोग उनको अच्छी है देखने से सब आओ सब देखो thank you क्रिटी सेन और टाइगर स्रॉप को बहुत टाइम के बाद एक साथ केमिश्टी अपको कैसी लगें दो रहा हूँ फर्स्ट हीरो पंटी के बाद अभी बहुत थोड़ा अपडेटर अपडेटर केमिश्टी लाग रहा है बहुत अच्छा है यह कुछ कहना चाहेंगे कैसी लगी अच्छी एक्षन अच्छा है रोमेंस पॉमेडी बहुत पश्ण आया वहाँ बहुत बहुत बैतरीन मूवी उसमें टाइकर स्रॉब बात करो तो दोनों एक और वार फिर से देखने मिल रहे है हीरो पंटी में बी काफी अच्छा तर यह दोनों काफी अच्छा बॉंडिंग था इस बार भी काफी अच्छा बॉंडिंग लगा मुझे और अच्छा लगा मुझे तो मैं बात करूँ ना बहुत इस च्टोरी में वो कुछ खास नहीं है लेकिन फिर भी बहुत अच्छा है क्यूंकि टाइकर स्ट्रॉप को मु बहुत भहतरीन Motor Play बहुत पसीजारिया इसी मुदींग घ्लत कर एंटयाद में और बहुत भहत दा कर जशंगी ऑपड़ियन देखनी लिए कर सिता देंगे जैपाइवी में फालें से फिल्म देखकर आरे आप कैसी लगी तर इक को बन पर मुजे मैं आपको बताओ की बहुत अच्छी थी और उसके जो CGI और ट्राइगर शरॉप जी के जो एक्षन थे वो भी मुझे बहुत अच्छे लगे कि कि आप वार के उसमें देखो गे ना तो उनके एक्षन इस बार बहुत अच्छे थे और किर्तिस एनौन मैम जो है इस बार उन्होंने भी एक्षन के और फ्यूचर एट से फ्लीम है तो मुझे बहुत पसंद आई है मैं अगली बार भी आओंगा तो मेरे दोस्ट लोगों को लेके आओंगा कि मुझे अच्छी लगी है मेरे दोस्ट लोगों भी अच्छी लगी है एक्षन फ्लीम के मामले में हम दोस्ट लोग एक जैसे ही है सो सर हमें जाना चाहेंगे ओवर ओल स्टोरी की बात करें तो फॉर्स्ट अफ सेकेंड हाफ अच्छी लगी उसके बाद जो एक्षिन साहे तैगर सर के बहुत सही आए और आपको स्टोरी भी जब समझेगी तो आपको भी अच्छी लगेगी मूवी मैं नहीं बोर रहो कि अच को कि आपको भी पसन आएगी मूवी के मूवी बहुत अच्छी है ओडियंस को क्या कुछ करना चाहेंगे कैसी है फिल्म थेटर में आने चाहेंगे की नहीं पैसा वसूल है बहुत पैसा वसूल है आप आओ और देखो जब आपको मालुम पड़ेगा मैं बोलूंगा आपको सेजिया भी बहुत अच्छे है थाइंकियो सब जाना चाहेंगे गनपाथ टाइगर सुपब यह एक वर में बोल सकते हैं सब अच्छे तに मैं चाही पहर को सकती ती गनपाथ की काफी बड़ी कास्ट है ऐसके आमिता बच्चन टाइग और को कि फिर सी थी में उम्मीद सी रहती है पुबिक को की इंके अक्टिंग पर कोई सवाल नहीं उठा सकते है कि सच्छ बता है जो टाइगर कर दावłec जाके देखें एंजॉय कीजिए अब फाइब में से कितने इस्टाफ देना पसंद करेंगे एंड़ एफ फिल्म के बजट की तो फिल्म दो सो करोड में बनी है और पहले दिन इसका जो कलेक्शन है वो दो करोड रूपे से महल जादा हुआ थ्रिलर और एक्शन भरी ये फिल्म जिसमें कृति सैनोन है और टाइगर शॉफ की जोड़ी नज़र आ रही है क्या दूसरे बार भी लोग इसे पसंद करेंगे हालकि इसके जो रिपोर्ट्स हैं जो इनकी रिव्यूज हैं वो थोड़े सुस्त पढ़ते जा रहे हैं क्योंकि ये फिल्म को लेकर के लोगों का कहना है कि जादा ये फिल्म उनको पसंद नहीं आई है लेकिन फिर भी अभी शुरुवाती अंदाजे लगा जा रहे हैं कहा ये जा रहा है कि आगे आने वाले दिनों में ये फिल्म बहतरीन परदर्शन कर सकती है उमीद जो लगाई जा र टेरे ने नेक्स नाइलाइ